हाय दोस्तों, आप सभी का VC Electrical चैनल में स्वागत है। आज हम transformer के इम्पोर्टेंट question देखेंगे जो कि interview में बार बार पूछे जाते हैं। सबसे पहला है कि transformer क्या है। It is a electrical static device. It can step up and step down voltage and current without changing frequency. इसका मतलब है कि transformer एक स्टैटिक डिवाइस है, इसमें कोई भी मूविंग पार्ट्स नहीं लगा है। यह वोल्टेज को कम या ज़्यादा करता है बिना फ्रिक्वेंसी चेंज किए।
आपने देखा ही होगा कि transformer और electrical मोटर एक ही प्रिंसिपल पर वर्क करती है। Transformer भी एक electrical डिवाइस है एंड मोटर भी एक electrical डिवाइस है, लेकिन दोनों में डिफरेंस ये है कि transformer electrical एनर्जी को ट्रांसफ़र करता है और मोटर electrical एनर्जी को यूज करता है, मतलब कि कंज्यूम करता है।
सेकंड question है कि step up and step down transformer क्या होता है और इंडस्ट्री में कौन सा transformer यूज़ किया जाता है। जैसा कि इलेक्ट्रिक electrical जनरेटिंग स्टेशन में 11 के we generate होता है, इसको ट्रांसमिट करने के लिए स्टेप अप transformer का यूज़ करते हैं, जो कि 11 के वी को 220 के वी में कर देता है। उसके बाद electrical substation की सहायता से हमारे घरों तक स्टेप डाउन होते होते 11 के वी तक रह जाता है। फिर बिल्डिंग या इंडस्ट्री में हम लाइन को यूज़ करने के लिए स्टेप डाउन transformer का यूज़ करते हैं, जो कि 11 के वी को 415 वोल्ट में कन्वर्ट कर देता है। इंडस्ट्री में स्टेप डाउन transformer यूज़ होता है, जो कि 11 के वी को 440 वोल्ट में कन्वर्ट कर देता है। तीसरा question है कि फ्रिक्वेंसी कितनी चेंज होती है स्टेप डाउन करते वक्त, और आंसर देना है कि transformer फ्रिक्वेंसी चेंज नहीं करता है। इंडिया में फ्रिक्वेंसी फिक्स रहती है 50 हर्ट्ज़। चौथा question है कि डिस्ट्रीब्यूशन transformer के पास कौन सा सर्किट ब्रेकर यूज़ होता है, और आंसर देना है कि H T side B C B मतलब वैक्यूम सर्किट ब्रेकर और L T side A C B मतलब एयर सर्किट ब्रेकर यूज़ होता है। पांचवा question है कि type of transformer. Category based बहुत सारे transformer है, जैसे कि आउटपुट और voltage based, step up transformer, step down transformer, cooling और insulation based, oil type transformer, dry type transformer, power capacity based, power transformer, distribution transformer, measurement based C T और P T. C T means current transformer, P T means potential transformer. ये थे transformer के पांच इंपॉर्टेंट question जो कि interview में बार बार पूछे जाते हैं। electrical नॉलेज की वीडियो देखने के लिए please subscribe channel and thanks for watching.